नमस्कार मैं हूँ आपके साथ तुरू है उत्तर प्रदेश के पीली भीज से बीजेपी सांसद वरुन गान्धी अपनी ही पार्टी के खिलाब बयानबाजी लगातार करते रहते हैं इसलिए लंबे वक्त से ये अटकले लगाई जा रही हैं कि वो कभी भी पार्टी का दामन छोड़ सकते हैं और कॉंग्रेस का हाथ ठाम सकते हैं वहीं जब कॉंग्रेस की भार्ट जोड़ यात्रा यूपी में पहुँचे थी तम माहूल ऐसा बना था कि वरुन यात्रा में शामिल हो सकते हैं हालंकि ऐसा नहीं हुआ और राहूल गान्धी ने भी साफ कर दिया कि वो वरुन का स्वागत पार्टी में नहीं कर सकते राहूल ने अपने बयान में उस वक्त कहा था मैं उनसे मिल सकता हूँ गले लग सकता हूँ लेकिन उनकी विचारधारा को नहीं अपना सकता हूँ इसके बाद खबरें आए कि वरुन गान्धी अकलेस यादव की समाजबादी पार्टी में जा सकते हैं लेकिन अब इनी खबरों के वीच वरुन गान्धी की माँ सुल्तानपुर से बीजेपी सांसद मेंका गान्धी ने सारी अटकलों पर इशारों ही इसारों में विराम लगा दिया है और तस्वीरे साफ्ट करने का प्रयास करते हुए बता दिया है कि वो बीजेपी में ही रह लेकिन कयास ये भी लगाया जा रहे हैं कि मेंका गान्धी ने ब्रविस्ट को लेकर भी बात की होगी क्योंकि जब यसे ये मुलाकात हुई है तब ही से वरुन गान्धी की तीवर थोड़ा नरम पड़े है और पार्टी की विरोध में वो फिलहाल नहीं बोल रहे हैं ऐसे में देखता होगा कि 2024 से पहले वरुन गान्धी कोई बड़ा कदम उठाते हैं या फिर बीजेपी में ही रहते हैं क्योंकि राहुल ने तो साफ कर दिया है कि वो वरुन का स्वागत कॉंग्रेस पार्टी में नहीं कर सकते हैं केवल सिक्ष्टाचार भेट कर सकते हैं वरुन गान्धी के लिए कॉंग्रेस पार्टी में नहीं बोलते हैं स्वागत किसी का भी है बट वो बीजेपी के हैं तो उनका वहां पर प्रॉब्लम तो होगा आप उन से पूछिए पहल पता ने मुझे थोड़ा मुझे एक थोड़ा मुझे ही अग कंफ्यूशन हो गई है पता ने आप जहां नहीं अभ्या बोलों कॉंग्रेस के मतलब सीनियर नेता हैं बट मुझे कंफ्यूज कर दिया कि मतलब कभी बाहर कभी एंडर कभी अंदर कोई बाहर पता नहीं मुझे